ये गाईस स्वागत है आपका अप्पी की रसोई में तो आज हम लोग बहुत ही हेल्दी नास्ता बना रहे हैं गर्मी के समय में ये पांच प्रेट में बनके तैयार हो जाएगा तो सबसे परले कड़ाई गरम हुने रख दिया था उसमें हम आदा चोटा चमज तेल डालेंग ज्यादा तेल की जब्रत नहीं है कि बहुत ही हेल्दी नास्ता है और इसे बच्चे भी बहुत अच्छी से इंज्वाई करेंगे और उसके बाद मैंने 200 ग्राम बिंडी लिया है और बिंडी को मैंने काट लिया है बीच से चोटे-चोटे पीसेज कर लिया है और इसे हम सार अपनी पसंद की कोई भी सब्जिया इसमें एड़ कर सकते हैं मेरे पास अभी भिंडी था तो मैं सिर्फ भिंडी से ही बना रही हूँ और मेरे बच्चे को भिंडी भी बहुत पसंद है इसलिए मैं भिंडी के साथ ही बनाऊंगी और इसके साथ ही मैं एब एड़ करूं और उसके बाद मैंने एक टमाटर को बारिक बारिक काट लिया था मैं उसे भी डाल दे रही हूं कि मैं बिल्कुल भी विडियो इसकी नहीं करूंगे यह पांच मिनिट में बनके त्यार होगा और उसके बाद आधा छोटा चमच में इसमें लासन और लाल मिर्ज का पेस्ट डालूंगे अगर आपको लासन और लाल मिर्ज का पेस्ट नहीं पसंद है तो आप इसे छोड़ भी सकते हैं और इसे हम ढखकर दो मिनिट के लिए पकाएंगे गैस के फिलिंग को भी लो कर देंगे ताकि हमारा टमाटर सॉप्ट हो जाए और ज्यादा भींडी को पकाने की ज़रूत नहीं है यह पांस मिनिट में ही बहुत अच्छे से पक जाएगा अब इसे हम ढख देंगे दो मिनिट के लिए दो मिनिट के बाद इसे हम सुछ से चलाते हैं यह देखिए हमारा टमाटर भी सॉप्ट हो गया है और भींडी भी हमारा पक चुका है बहुत अच्छे से अब इसके इसमें हम एक कप पानी डालेंगे पानी मैं बाद में भी थोड़ा बहुत डालूँगी पहले एक कप पानी डालते हैं यह देखिए एक कप पानी डालके से मच्छी से मिला लेते हैं और ढखके एक मिनिट के लिए पानी में एक उबाल आने तक वेट करेंगे यह इसके फ्लेम को हाई कर लीजिएगा यह जट पर तयार हो जाएगा और हेल्डी भी है और बच्छों को पसंद भी आएगी और यह एक उबाल आ जाएगा तब इसमें मैं एक कप ओट्स डालूँगी यह प्लेन ओट्स है और जब आप प्लेन ओट्स को इस तरह से बनाएगा तो मार्केट जैसा मसाला ओट्स से भी अच्छा बनेगा और यह कम खर्च में बहुत अच्छा सा आपका नास्ता तेयार हो जाएगा जो आपके बच्छों को भी फिट बनाएगा और आपको भी फिट बनाएगा अगर आप वेट लॉस जर्निंग में है तो इस तरह का नास्ता भी ट्राई कर सकते हैं तो यह देखे यह प्लेन ओट इतना ओट्स दो आदमी के लिए बहुत है कि देखिए आदा कप पानी मैंने डाल दिया है थोड़ा सा पानी बचेंगे है पानी आप अपने अनुसारी डालिएगा देख लेजेगा कितना पानी इसमें जर्वत है ज्यादा पतला भी नहीं अच्छा लगता हो यह ज्यादा गाड़ा भी नहीं अच्छा लगता आप लोगो बनाए होंगे आप लोगो पता होगा और यह बहुत ही हेल्दी नाजता है गर्मी के मौसम में अपने बच्चों को जरूर बनाके दीजिए और मार्केट टाइप मसाला ओर्स बनाने के लिए एक पैकेट इसमें हम मैगी मसा आजाएगा और आपको वेट लॉज जर्निंग में भी बहुत मजा आएगा अगर इस तरह के समान खरीब कर और बनाकर खाते हैं तो मार्केट के कोई भी समान को आपको खरीदने की जरुरत नहीं है और ज्यादा पैसे भी खर्च नहीं होंगे और बहुत अच्छा आपको एक हेल्दी ऑप्सन मिल जाएगा तो आप इस तरह से मसाला ओट जरूर बना के खाईएगा बहुत सारे सब्जी हैं डालके जो सब्जी भी आपको पसंदे तीन चार सब्जी भी एक साथ मिक्स करके आप इसे बना सकते हैं और यह हो गया है हमारा ओट्स बनके तयार हो गया है यह देखिए कि इतना जल्दी हमारा ओट्स बन गया पांच मिनट के अंदर ही हमारा ओट्स बनके तयार हो गया और अब इसे हम ज्यादा नहीं पकाएंगे और इसका गैस के फ्लेंग को अब हम लोग बन कर देते हैं यह देखिए मैंने गैस के फ्लेंग को बन कर दिया है और अब हम इसे एक बर्तन में सर्व करके आपको दिखाते हैं कि ये कितना अच्छा बना है ज्यादा सुखा मत की जेगा फ्रेंड्स नहीं तो फिर ये थोड़ा सा ठंडा होने के बाद बहुत ही खराब लगता है बस इसी स्टेश पर हमें गैस के फ्लेम को बंद करना है और ये देखिए हमारे ओट कितने अच्छी बनके तैयार हुई है जैसी ये लग रही है वैसे खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी लगेगी अगर आपको मेरी विडियो पसंद है तो प्लीज मेरे विडियो को सब्सक्राइब कीज़ेगा